हेलो दोस्तों, मैं हूँ कृति और स्वागत है हमारे भैया रानी किचन में। तो कैसे हो आप सब? सब स्वस्थ रहिए, व्यस्त रहिए, मस्त रहिए। तो आज हम बनाने जा रहे हैं नवरात्रि व्रत के लिए। तो हम मतलब नौ दिन जो व्रत रखते हैं उनके लिए ख़ास तौर पे बनाते हैं। तो ये देखिए, यहाँ हम साबूदाने से एक नहीं, दो नहीं, तीन रेसिपी लाए हैं जो बहुत ही ईजिली और बहुत ही टेस्टी बन के तैयार होती है। मतलब पंद्रह मिनट में आप तीनों रेसिपी बना लेंगे। एक बार साबूदाना भिगोइए और तीनों बना लीजिए। और मतलब बहुत ही क्विक और इजी और साथ में टेस्टी और हेल्दी भी है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो को पूरा एंड तक ज़रूर देखिएगा। तो सबसे पहले यहाँ हम साबूदाना भिगोए हैं। तो एक कटोरी हम भिगोए थे, ये मतलब चार पाँच घंटे इसको भिगो दिए हैं पानी में। डबल पानी डाल दीजिएगा, जितना आप साबूदाना डालिएगा उसका डबल पानी। और ये देखिए एकदम चार पाँच घंटे में एकदम मोती जैसा ये चमक रहा है, फूल गया है बिल्कुल अच्छे से। पानी को निकाल लेंगे। और यहाँ हम पहले से ही आलू उबाल के रखे थे छील के, कुछ ज़्यादा ही छोटे आलू हैं तो छोटे ही आलू अधिकतर मतलब उबाल लिया जाता है उबालते टाइम, क्योंकि वो मतलब उबालने से जल्दी छील लेंगे। तो इसलिए साथ में यहाँ हम लिए हैं मूंगफली। तो इसको हम मूंगफली को थोड़ा सा हम रख लेंगे ऐसे छिलके के साथ, और थोड़ा सा ये भुना हुआ मूंगफली है और थोड़ा सा ऐसे छिलका निकाल लेंगे, इसका भी हम यूज़ करेंगे। तो मूंगफली भी हम पहले से ही भून के रखे थे, तो थोड़ा सा हम छिलके के साथ रखे हैं और थोड़ा मूंगफली ऐसे हाथों पे रगड़ के और इसको साफ़ कर लेते हैं, छिलका हटा लेते हैं इसका। गैस पे हम कढ़ाई बैठा दिए हैं। जब तक ये कढ़ाई गर्म होगी, थोड़ी सी ये मतलब मोटी है तो गर्म होने में टाइम लग, तब तक ये गर्म हो रहा है, थोड़ा सा टाइम लगेगा इसलिए। तो यहाँ मूंगफली को छिलका छुड़ाने चले गए थे। और यहाँ मतलब बहुत ही जल्दी और बहुत ही टेस्टी, साथ में हेल्दी और मतलब एकदम पेट भर जाएगा। व्रत में आप खा लोगे तो एकदम मन खुश हो जाएगा और बहुत ही टेस्टी बन के तैयार होगी। यहाँ देखिए हम छिलका छुड़ा लिए हैं। उसका क्या करेंगे कि मिक्सर ग्राइंडर में हम डाल दिए इसको। और ये है छिलके वाला, और ये जो हम छील के रखे थे उसका मतलब छिलका हटा के रखे थे, तो इसको मिक्सर ग्राइंडर में डाल देंगे छोटे वाले ग्राइंडर में, ताकि मतलब छोट कम था तो पीसने में आसानी होती है। तो जो चीज़ कम हो उसको छोटे वाले ग्राइंडर में। और यहाँ हम चटनी भी बनाएंगे, तो यहाँ धनिया पत्ता, टमाटर, मिर्च और नमक डाल दिए हैं। सेंधा नमक, जो सेंधा नमक खाते हैं व्रत में वो नमक आप डालिएगा, तो मतलब याद करके, याद रख के आप डालना पड़ता है व्रत में ख़ास तौर पे। यहाँ डाल देते हैं एक चम्मच देसी घी, ज़्यादा नहीं हम डाल रहे हैं, हम एक ही चम्मच डाले हैं, एक बड़े चम्मच। अगर आप ज़्यादा डालेंगे तो और भी अच्छा है, लेकिन हमें ज़्यादा नहीं खाना था।
और ये देखिए यहाँ हम एक ही चम्मच डाले हैं। साथ में हम एक छोटी चम्मच हम डाल दिए हैं जीरा, दो हरी मिर्च डाल दिए हैं, बीच से उसको कट कर लिए हैं हरी मिर्च को और चीरा लगा लिए हैं। साथ में यहाँ उबला हुआ आलू हम काट के डाल देंगे, चाकू से मतलब काट के ही डालिएगा, हाथों से नहीं मसलिएगा, आप चाकू से ही काट के डालिएगा। तो यहाँ हम अभी बनाने जा रहे हैं साबूदाने की KHICHDI, जो बहुत ही क्विक, मतलब क्या बताए, तीन से चार मिनट में बन के तैयार हो जाती है। पाँच मिनट भी नहीं, पाँच मिनट से कम ही टाइम लगेगा और ये झटपट से बन के तैयार हो जाती है और बहुत ज़्यादा टेस्टी होती है, साथ में हेल्दी भी होती है। बच्चों को आप ऐसे भी खिला सकते हैं, ज़रूरी नहीं कि व्रत में ही खिलाएं, आप ऐसे भी बच्चों को बना के खिलाइएगा, बहुत ही फ़ायदेमंद होता है, बच्चों के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदे होता है। मतलब जिसको तीखा पसंद है उसके लिए, अगर मीठा पसंद है तो आप उसका KHEER बना के बच्चों को खिलाइए तो काफ़ी ज़्यादा मतलब फ़ायदे होता है। लेकिन आज तो हम व्रत के लिए बना रहे हैं। यहाँ देखिए आलू को हम बढ़िया से भुनेंगे हाई फ्लेम पे एकदम बढ़िया से। तब तक क्या करते हैं कि यहाँ हम चटनी पीस लेते हैं। तो चटनी में हम डाले हैं धनिया, धनिया पत्ता, मिर्च और नमक, टमाटर। ये हम डाल रहे थे, हम वीडियो बनाए लेकिन वीडियो ऑन नहीं था, तो यहाँ हम इसलिए बताएं, हम सोचे कि बन रहा है लेकिन ऑन नहीं किए थे और वीडियो बन गया। और ये देखिए यहाँ चटनी हमारी पिस गई है, एक ना ऊपर आ गया था धनिया पत्ता, नहीं होता है कभी-कभी ऊपर चिपक जाता है, तो यहाँ वही हुआ था, तो फिर से हम चला रहे थे। तो यहाँ हमारी चटनी तैयार है। साथ में यहाँ मूंगफली भी पीस लेते हैं। तो मूंगफली को एकदम एकदम पूरा महीन नहीं पीसना है, पूरा बारीक नहीं पीसना है, थोड़ा सा दरदरा रखना है ताकि इसका टेस्ट आए। थोड़ा सा दरदरा रहेगा तो टेस्ट समझ में आएगा कि हाँ, लेकिन उसमें अगर आप पूरा बारीक कर दोगे तो टेस्ट नहीं आएगा उसका। तो यहाँ एकदम दरदरा थोड़ा सा हम पीस लिए हैं मूंगफली। तब तक आलू भी हमारा अच्छे से फ्राई हो गया था। ये देखिए एकदम लाल हो गया है आलू हमारा। तो बिल्कुल ऐसे ही लाल कर लेना है। उसमें क्या करना है कि यहाँ हम थोड़े से साबूदाने डाल देते हैं, मतलब जितना आपको KHICHDI बनाना है उतना डाल दीजिए। तो यहाँ हम साबूदाने से तीन रेसिपी बनाएंगे, तो इसलिए हम थोड़ा सा साबूदाना डाल दिए हैं और कुछ साबूदाने बचा के रखे हैं। इसमें डाल देंगे सेंधा नमक स्वाद के अनुसार, और ये जो मूंगफली हम दरदरा पीस के रखे थे वो डाल देंगे दो चम्मच, और मूंगफली दरदरा पीस के रखे थे जो कुछ बचा के भी रखना है, आगे भी हम यूज़ करेंगे उसका। तो थोड़ा सा हम दो चम्मच डाले हैं और दो चम्मच रखे हैं। साथ में हम खूब सारा धनिया पत्ता डाल देंगे और इसको अच्छे से मिला लेंगे। इसमें डाले हैं साबूदाना, सेंधा नमक, धनिया पत्ता, आलू, जीरा, घी और एकदम मतलब घी और जीरा का तड़का लगाए हैं और इसको अच्छे से हाई फ्लेम पे पकाएंगे। इस, अब इसमें ऐड कर देंगे हम मूंगफली जो हम भून के रखे थे, जैसा कि हम दिखाए पहले, तो हम मूंगफली डाल देंगे। अगर आप इसमें ज़्यादा घी यूज़ कर रहे हैं बनाने में तो आपका जो हम कढ़ाई में थोड़ा सा चिपक रहा है मेरा, वो नहीं चिपकेगा। लेकिन हम यहाँ घी कम ऐड किए थे क्योंकि काफ़ी हम ज़्यादा मोटे हो गए हैं इसलिए। और ये देखिए यहाँ हमारा पकने लगा है साबूदाना, मुश्किल से दो मिनट में ये पक जाएगा।
मतलब बहुत जल्दी ये पक जाता है और बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है। जैसे मतलब कम समय में बहुत ज़्यादा टेस्टी बन के तैयार हो, होता है। तो ये हम तीनों रेसिपी बना रहे हैं। अगर आपको कोई एक बनाना है तो आप बना के खा सकते हैं, बच्चों को ऐसे भी दे सकते हैं बिना व्रत के। इसमें हम गैस को बंद कर दिए हैं, ये पक गया है। दो मिनट पकाने के बाद ये पक गया है। गैस बंद करने के बाद यहाँ हम आधा नींबू निचोड़ देते हैं बढ़िया से, नींबू एकदम बढ़िया से। और जैसे जैसे ठंडा होगा और भी खिल के अलग हो जाएगा, मतलब एक एक दाने अलग हो जाएंगे इसके जैसे जैसे ठंडा होगा। और ये देखिए हमारा खिला खिला एकदम अलग अलग दाने साबूदाने का KHICHDI तैयार है। और जो नीचे चिपका था ना ये भी तुरंत छूट जाता है। आप वैसे ये देखिए हम धोए नहीं है कढ़ाई को, लेकिन ये पूरा साफ़ हो गया है, छूट गया है। तो ये मतलब बहुत कुछ ज़्यादा मुश्किल नहीं है, थोड़ा सा चिपक भी जाता है कढ़ाई में तो आप थोड़ा सा चम्मच से रगड़ेंगे तो मतलब छूट जाएगा तुरंत। और ये खिला खिला हमारा साबूदाने का KHICHDI तैयार है और बहुत ज़्यादा टेस्टी एकदम तीखा चटपटा बन के तैयार होता है। तो व्रत में और इतना आप खा लोगे ना तो पेट भर जाएगा। तो यहाँ दूसरी रेसिपी हम बना रहे हैं, आप एक भी रेसिपी बना सकते हैं, एक आदमी का मतलब उसमें पेट भर जाएगा बहुत बढ़िया से। और ये देखिए यहाँ हम दूसरी रेसिपी बनाने के लिए आलू पहले से उबाल के रखे थे, खूब सारा मतलब ज़्यादा है आलू। इसको हम मसल लेंगे, एकदम बढ़िया से इसको मसल लेना है। आप चाहें तो कद्दूकस भी कर सकते हैं या फिर कटोरी से दबा के मैश कर सकते हैं, जैसे आपको इच्छा, जैसे आप करते हैं वैसे कर लीजिए। तो ये हम हाथ से ही कर दिए हैं, एकदम चोखा तैयार कर लिए हैं। और जो हम मूंगफली का मूंगफली को पीस के रखे थे, मूंगफली का वो डाल देंगे। और यहाँ साबूदाने डाल देते हैं। तो साबूदाना हम कुछ डाल देते हैं और थोड़ा सा हम बचाए हैं क्योंकि हम साबूदाने का KHEER भी बनाएंगे। साथ में हम खूब सारा धनिया पत्ता डाल देंगे। इसमें डाल देंगे अदरक और मिर्च कूट के आप डालिएगा इसको पीस के अदरक और मिर्च को, इससे टेस्ट बहुत अच्छा आता है। और यहाँ हमारा चटनी भी तैयार है। तो ये देखिए इसमें हम डाल देंगे नमक, सेंधा नमक। और खूब सारा हम टिक्की बनाए थे, बहुत बढ़िया तैयार हुआ था। टिक्की बोलिए या फिर साबूदाना बो, बड़ा बोलिए, साबूदाना बड़ा भी बोल सकते हैं और या फिर टिक्की भी बोल सकते हैं। वैसे हम तो टिक्की बोल देते हैं लेकिन साबूदाना बड़ा इसको बोलते हैं। सारी चीज़ों को अच्छे से मिला लेंगे। एक बार हम बता देते हैं फिर से कि आलू, उबला हुआ आलू, साबूदाना भिगोया हुआ, सेंधा नमक, धनिया पत्ता और मूंगफली पिसा हुआ, भुना हुआ मूंगफली पीस के डाल दिए हैं। और ये हमारा मतलब क्या डो तैयार है टिक्की के लिए, साबूदाने बड़े के लिए। दूसरी तरफ हम चलते हैं साबूदाने का KHEER बना लेने। तो यहाँ हम दूध ले लिए हैं आधा लीटर। आप चाहें तो थोड़ा सा पानी ऐड कर सकते हैं, लेकिन हम नहीं किए हैं, मतलब आप कर सकते हो।
तो यहाँ हम आधा लीटर दूध ले लिए हैं और दूसरी तरफ हम कढ़ाई बैठा दिए हैं। कढ़ाई में डाल देते हैं घी। इसमें हम बनाएंगे Sabudana VADA, तो इसमें हम घी डाल देते हैं पूरा भर के। और ये बहुत ज़्यादा टेस्टी बन के तैयार हुआ था, आप ज़रूर एक बार ट्राई करिएगा। बहुत बढ़िया, ऊपर से क्रिस्पी, अंदर से मतलब ऊपर से क्रिस्पी अंदर से सॉफ्ट, बहुत बढ़िया और बहुत ज़्यादा अच्छा लग रहा था। ऊपर से एकदम एकदम कुरकुरा, बहुत बढ़िया। ये देखिए यहाँ हम टिक्की हाथों पे थोड़ा सा घी लगा लेंगे और एकदम चिकना चिकना टिक्की तैयार कर लेंगे। बहुत ही ईजिली तैयार हो जाता है। दूसरी तरफ हम दूध बैठाए हैं, दूध हमारा गर्म हो रहा है KHEER के लिए, साबूदाने के KHEER के लिए। और ये देखिए टिक्की को ऐसे गोल गोल नचा लेंगे बढ़िया से हाथों पे और घी लगा के एकदम चिकना चिकना बना लेंगे। आप छोटा बड़ा अपने हिसाब से कर सकते हैं, जैसे आपको अच्छा लगे वैसे छोटा बड़ा मोटा पतला आप अपने हिसाब से कर सकते हैं। और ये हमारा टिक्की बहुत ही बढ़िया बन के तैयार हुआ था, Sabudana VADA बहुत बढ़िया अब बहुत टेस्टी लग रहा था ये। यहाँ देखिए हम तीन चार बनाए हैं और जैसे जैसे मतलब तलते भी रहेंगे और बनाते भी रहेंगे। तो यहाँ अभी तेल हमारा मतलब घी पिघला नहीं था, अभी पिघल रहा है, कुछ ज़्यादा मतलब ले लिए थे इसलिए, क्योंकि तलना है तो थोड़ा ज़्यादा ऐड करना ही पड़ेगा। और दो तीन हम सोचे कि और बना लेते हैं। और साथ में हमारा दूध भी गर्म हो रहा है KHEER के लिए। तो ऐसे ही हम मतलब कढ़ाई में डाल देते हैं और हाथों पे लगा लेते हैं। अगर आपको मतलब आदत नहीं है, हैबिट नहीं है, तो आप हाथों पे घी लगा के, ठंडा घी, और ऐसे टिक्की बना लीजिए, बहुत ही ईजिली बन जाता है। दूध भी हमारा उबलने लगा है तो उसको फ्लेम को कम कर दिए हैं। और देखिए, ये देखिए बहुत बढ़िया से उबल रहा है हमारा दूध, गिरा नहीं। पता है क्या होता है, जब तक खड़े रहो तब तक दूध नहीं उबलता है, थोड़ा सा भी नज़र इधर उधर हटा तो दूध उबल जाता है। और ये देखिए यहाँ हम डाल देंगे साबूदाना, तो हम थोड़ा सा जो बचा के रखे थे साबूदाना वो डाल दिए हैं भिगोया हुआ। और इसको लो टू मीडियम फ्लेम पे अच्छे से पकाएंगे साबूदाने को। और यहाँ घी बिल्कुल अच्छे से गर्म कर लेना है और उसमें डाल देना है अपना VADA। तो कम ही VADA डालिएगा, एक बार में ज़्यादा नहीं डालिएगा। तो यहाँ हम तीन डाले हैं और ये देखिए ऊपर आ गया है एकदम साबूदाना। और ये भी बहुत ही क्विक, मतलब एकदम बहुत ही कम ट-, समय में बन के तैयार हो जाता है, कम टाइम में Sabudana Kheer। ये भी पाँच मिनट में बन के तैयार हो जाता है। तो यहाँ साबूदाना पूरा ऊपर आ गया था। और टिक्की को ज-, बहुत अच्छे से पकाना है, जब नीचे से बिल्कुल अच्छे से ये पक जाएगा तब इसको हम पलटेंगे। स-, इसमें हम डाल देते हैं चीनी। जब ये साबूदाने ऊपर आ जाए, ये देखिए ऊपर आ गए हैं सारे, तैरने लगे हैं, तब हम डाल देंगे चीनी स्वाद के अनुसार। चीनी डालने के बाद हम पाँच मिनट और पकाएंगे, अच्छे से पकाएंगे ताकि साबूदाना भी अच्छे से पक जाए और चीनी भी पिघल जाए। ये बिल्कुल अच्छे से पक रहा है। और यहाँ हमारा देखिए VADA बहुत ही ईजिली बड़ा थोड़ा बनाने में ये होता है, अब मतलब अपना दिक्कत बता रहे हैं कि एकदम बिल्कुल अच्छे से जब तेल गरम होना चाहिए और नीचे से जब अच्छे से ये पक जाए तभी आप पलटे, नहीं तो ये चिपक जाएगा कलछी में या फिर नीचे चिपक जाएगा। तो तेल को बिल्कुल अच्छे से गर्म करना है। और दूसरा ट्रिक ये है, जब नीचे से अच्छे से पक जाए तब उसको पलटिएगा तो बहुत ही ईजिली हो जाता है। और यहाँ हमारा KHEER तैयार है। और ये देखिए साबूदाना एकदम पानी जैसे दिखने लगता है। तो ये हमारा KHEER तैयार हो गया है। जैसे जैसे ये ठंडा होगा ये ठीक होने लगेगा, लेकिन ये गर्म खाने में ज़्यादा अच्छा लगता है, तो आप गरम गरम ही खाइए। ये हम देखिए कटोरी में ले लिए हैं और ये हमारा KHEER बहुत टेस्टी बन के तैयार हुआ था। आप बिल्कुल ऐसे बनाइएगा। ये देखिए एकदम ये पानी जैसा दिखने लगे तो सोचिए कि मतलब ये पक गया है और तब तक हमारा ये भी पक रहा है। तो साबूदाने से ही हम इतनी मतलब तीन रेसिपी बनाए हैं और बहुत ही कम टाइम में तीनों रेसिपी बन के तैयार हो जाएगी। तीनों हम साथ में बनाए थे तो हमें पंद्रह मिनट लगे थे और आप अकेले जैसे बनाओगे तो पाँच मिनट में बन के तैयार हो जाएगा। और ये देखिए बड़ा हमारा बहुत अच्छे से पक रहा है, बहुत बढ़िया से, और बहुत ही ज़्यादा ये टेस्टी बन के तैयार हुआ था, बहुत ही ज़्यादा। आप एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा। मतलब ऊपर से पूरा कुरकुरा और नीचे से एकदम नर्म। ये देखिए बहुत बढ़िया। तो आज की वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा। और कुछ भी आपको इसमें डाउट हो, कुछ भी मतलब दिक्कत हो तो आप ज़रूर कमेंट करके बताइए। अच्छी लगी वीडियो तो प्लीज़ कमेंट करिएगा। आपके एक कमेंट से हमें बहुत ज़्यादा मोटिवेट हम होते हैं।
तो यहाँ हम खूब सारे बनाए थे Sabudana VADA और साथ में Sabudane ki Khichdi, तीखी चटपटी और साथ में ये देखिए KHEER साबूदाने का, साथ में चटनी आप और ये खूब सारा टिक्की साथ में, मतलब आप साबूदाने KHICHDI के साथ चटनी खाइएगा, बहुत टेस्टी लगता है। तो यहाँ हम खूब सारा बनाए हैं व्रत के लिए खाना, और तो आप भी ट्राई करिएगा, ऐसे भी आप खा सकते हैं, बच्चों को भी बता के खिलाइएगा, बहुत ज़्यादा बढ़िया लगेगा और बहुत ही ईजिली कम टाइम बन के तैयार हो जाएगा। तब तक के लिए बाय बाय, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। वीडियो को ज़रूर प्यार दीजिएगा।